वेल, कितनी भी कोई चीज़ अच्छी बनाने की ट्राई करो लेकिन हर बार वो चीज़ जैसी हमें चाहिए वैसी हमें बनती नहीं है और ना ही वो बन के आती है। ये रेसिपी कुछ ऐसी ही है, gavarfali के साथ एक रेसिपी बनाई है, आप पूरी देखना कि इसके अंदर हुआ क्या है। अभी यहाँ पे हम एक आटा गूंदेंगे जिसकी हम उसके अंदर लुई बना के डालने वाले, जिसके अंदर मैंने पानी के अंदर थोड़ा सा रेड चिली डाला है, नमक डाला है, धनिया डाला है, बेकिंग सोडा डाल के उन्हें अच्छी तरह से उबाल के ये बेसन का आटा लिया है और बेलन की मदद से उसे मिक्स करती गई ताकि उसकी गुठलियाँ ना आए। और अगर आपको लगे तो पानी ज़्यादा, I mean आटा ज़्यादा है, पानी ज़्यादा है तो थोड़ा-थोड़ा करके डालना, तो अपने हिसाब से थोड़ा एडजस्ट कर सकते हो। बाकी ठंडा होने के बाद उन्हें अच्छी तरह से गूंद लेना है। जैसे हम लोग नॉर्मली आटा गूंदते हैं कुछ उसी तरह हमें इन्हें भी अच्छी तरह से गूंद लेना है। अभी ये गूंदने के बाद हमें करना क्या है, एक मोटी सी थिक सी रोटी बनानी है, बेलनी है बेसिकली। तो मैंने उनको अच्छी तरह से आटे को गूंद लिया, अपने हाथों पे थोड़ा सा फ्लैट कर लिया और बेलन की मदद से कुछ इस तरीके की प्रॉपर हमें एक बड़ी सी रोटी बना लेनी है। अभी उसके बाद जैसे वो रोटी बन जाए हमें उसके स्लाइसेस कट करने हैं कुछ इस तरीके से। आप अपने सा-, साइज़ के स्लाइसेस देख सकते हो। अभी पता नहीं मैंने ये रेसिपी में गलती क्या करी, आप आगे देखते जाना तो आपको थोड़ी सी आइडिया आएगी कि मैंने क्या गलती करी है इसके अंदर। खाने में वैसे टेस्टी थी, इतना कुछ ये नहीं था, लेकिन शायद मुझे ऐसा लगा कि मैंने थोड़ा छोटा कुकर यूज़ करा है। फिर कुकर के अंदर मैंने डाला है ऑयल, उसी के अंदर हम लोग डालेंगे राई, उसी के साथ ऐड करेंगे जीरा और हींग। आप ये स्टेज पे आप, अ, टमाटो के बाद या I mean लहसुन डाल सकते हो, जो मैं कम्प्लीटली भूल गई थी। पहले मैंने टमाटर डाला, उन्हें अच्छी तरह से कुक कर लिया। फिर यहाँ पे रेड चिली पाउडर, थोड़े से धनिया I mean coriander वाला पाउडर, हल्दी, नमक, गरम मसाला, ये सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके मसाले को भून लेंगे। और यहाँ पे मैं इसके अंदर करी पत्ता डालना भूल गई थी, जो मैंने अभी ऐड करे हैं। और उसी के साथ मैं उसके अंदर थोड़ा सा क्रश करा हुआ लहसुन डालना भी भूल गई थी, वो थोड़े से एंड में ऐड करे हैं। और उसके बाद वो जो gavarfali बनाई काटी है वो ऐड कर लेंगे और उन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हमें उसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करना है। पानी ऐड करने के बाद हमें कुकर का ढक्कन बंद करके कुकर की एक सीटी लगानी है, ज़्यादा सीटी नहीं लगानी है क्योंकि उसको खोल के भी वापस हमें पकाना है। मैंने धनिया अभी भी डाला है, एंड में भी डालूँगी, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कब ऐड करना है। तो यहाँ पे पानी डाल दिया है मैंने। अभी कुकर को हम लोग कर देंगे बंद और कुकर की हम लोग एक सीटी लगा लेंगे। जैसे कि यहाँ पे मैंने बोला मैं लहसुन भूल गई थी, तो मैंने यहाँ पे अभी लहसुन ऐड करा है, जो आप पहले टमाटर के अ, जब भी हम लोग ने राई जीरा डाला ना तभी आप ऐड करना था, लेकिन वो दिमाग से चला गया। फिर कुकर की एक सीटी लगा दी, जैसे उसे खोला और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद हमें उसके अंदर डालना है खूब सारा पानी।
अभी मुझे यहाँ पे ये लग रहा है कि मैंने शायद ये रेसिपी में थोड़ी-सी गलती कर दी कि मैंने जो कुकर है वो छोटा वाला यूज़ करा है। मुझे है ना थोड़ी-सी ज़्यादा स्पेस चाहिए थी ताकि जब मैं ये वाले रोटियों के टुकड़े डालूँ तो वो अच्छी तरह से खुल सके, क्योंकि ये बेसन का आटा है तो वो थोड़ा-सा थिकनेस पकड़ लेगा और वो ओवर कुक हो जाएगा, क्योंकि छोटा सा कुकर उसे मिक्स करना पड़ेगा तो फिर वो टूट जाने के बहुत चांसेस थे। अगर आप बड़ा बर्तन यूज़ करो तो वो ग्रेट रहेगा, या फिर पहले कुकर में एक सीटी लगा लो वो gavarfali के साथ, फिर उसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दो तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पे ये अच्छी तरह सब्ज़ी बन के रेडी है। अभी मैंने उसके ऊपर धनिया डाला है। वैसे सब्ज़ी जैसी भी दिख रही है यहाँ पे, जैसे मेरे से शायद रोटियों में गलती हो गई, लेकिन खाने में उसका टेस्ट बहुत सही था। खान जब भी मैंने टेस्ट करा ना, मुझे मैंने सोचा ही नहीं कि प्रेजेंटेशन मेरा कैसा बना है, क्योंकि इसका टेस्ट इतना सुपर्ब लगा था। आपको कैसी लगी?